वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is a part of study for civil services। दोस्तों आज के वीडियो में हम मिसलिनियस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या रिपोर्ट। ये विविध का एक टॉपिक है, इसको आज हम कवर करेंगे, इससे रिलेटेड जो डेटा है उसको कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये एक रिपोर्ट है जो कि यूएन निकालता है, यूनाइटेड स्टेट मतलब, अ, संयुक्त राइट, अ, राष्ट्र निकालता है, यूनाइटेड नेशन। तो संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या रिपोर्ट, इसके अकॉर्डिंग क्या है, भारत दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश बन गया है। तो आप ऐसे भी जानते हैं, देखो जैसे कि अभी सबसे ज़्यादा आबादी कहाँ है, चाइना की कही जाती है, लेकिन इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन गया है। अभी वैसे तो भारत दूसरे नंबर पर है जनसंख्या में अगर देखें तो, लेकिन इस रिपोर्ट में कहा गया है कि पहले नंबर पर आ गया है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा जारी ये रिपोर्ट की जाती है। तो इसको जारी कौन करता है, U N F P A इसको जारी करता है। इसका शॉर्ट फॉर्म ही याद रखना है, यही एग्जाम में पूछा जाता है। शीर्षक क्या था इस रिपोर्ट का, आठ अरब लोग अनंत संभावनाएं, ये था। ओवरऑल अगर विश्व में देखें तो आठ अरब जनसंख्या है। वैश्विक जनसंख्या संभाव्यता रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग के द्वारा जारी की जाती है। यूपीएससी ऐसे प्रश्न बहुत पूछता है कि कौन सा विभाग जारी करता है, कौन सा मंत्रालय जारी करता है, किस संस्था के द्वारा जारी की जाती है। और यूपीएससी को ही फॉलो करता है यूपीपीएससी, तो आयोग आपका जो यूपीपीएससी है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, यही एग्जाम करवाएगा आपका आर ओ आर ओ का। तो इसी के अप्रोच को आपको लेकर चलना है और ऐसी ही चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान देना है क्योंकि ये विभाग है, ये मंत्रालय है, पूछ लिए जाते हैं। अब इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लीजिए, जैसे कि विश्व की कुल जनसंख्या आठ बिलियन है और इसमें से सबसे बड़ा भाग पैंसठ प्रतिशत लगभग पंद्रह से चौंसठ वर्ष की आयु के बीच के लोगों का है। मतलब जो कार्यशील जनसंख्या कहलाती है वही सबसे ज़्यादा है। इसके बाद दस से चौबीस वर्ष के समूह दूसरे नंबर पर आते हैं और ये दूसरा सबसे बड़ा भाग है चौबीस प्रतिशत। तो आठ मिलियन में पैंसठ प्रतिशत कितने वर्ष आयु के लोग हैं, पंद्रह से चौंसठ वर्ष। और उसके बाद दूसरे नंबर पर लगभग चौबीस प्रतिशत लोग कौन से हैं, जो दस से चौबीस वर्ष आयु के हैं। दस प्रतिशत वैश्विक आबादी पैंसठ साल के ऊपर है। ठीक है, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि बुजुर्ग कितने हैं या फिर पैंसठ साल से ऊपर की आबादी कितनी है पूरे विश्व में, तो दस प्रतिशत है। जबकि संख्या कई दशकों तक बढ़ती रहेगी। वैश्विक जनसंख्या वृद्धि की दर, अ, में गिरावट देखी जा सकती है। उन्नीस सौ पचास में पाँच प्रतिशत वृद्धि दर की तुलना में दो हज़ार बीस में अब तक एक प्रतिशत ये कम रही। काफ़ी हद तक ऐसे रुझान घटती वैश्विक प्रजनन दर के कारण भी देखने को मिलते हैं। तो इसके कई सारे कारण हो सकते हैं कि जनसंख्या में कमी हुई है, वृद्धि हुई है, अपने अपने इसके कारण होते हैं। यहाँ पर हम बस इस रिपोर्ट का डेटा देखने वाले हैं। विश्व के लगभग दो तिहाई लोग उन क्षेत्रों में रहते हैं जहाँ पर कुल प्रजनन दर दो दशमलव एक प्रतिशत के आसपास है या फिर उससे भी कम है। दुनिया की कुल आठ हज़ार 45 करोड़ आबादी में से एक तिहाई आबादी अकेले भारत और चीन में रहती है। तो ये वैश्विक आबादी का सबसे बड़ा क्षेत्र है जहाँ पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या रहती है। रिपोर्ट के अकॉर्डिंग वैश्विक जनसंख्या 2030 में लगभग 8.5 बिलियन हो जाएगी, 2050 में 9.7 बिलियन हो जाएगी और 2100 तक लगभग 10.4 बिलियन तक हो सकती है। तो ये अनुमान इस रिपोर्ट में बताए गए हैं, इस डेटा को जरूर याद रखें, ये इंपॉर्टेंट है। अब जनसंख्या के मामले में शीर्ष पाँच देश देखें तो करोड़ों में जनसंख्या है 142 करोड़ के करीब, 142.8 करोड़ भारत की जनसंख्या, 142.5 करोड़ चीन की जनसंख्या, अमेरिका की 34 करोड़, इंडोनेशिया की 27.55 करोड़ और ब्राज़ील की इक्कीस दशमलव पाँच तीन करोड़। तो ये जनसंख्या दी गई है करोड़ में। अब ये भारत की आयु संरचना दी गई है, इस डायग्राम को आप चाहे तो देख सकते हैं। अब भारत का एक बार थोड़ा सा इसको देख लीजिए कि भारत में 15 से चौंसठ वर्ष आयु के 68% लोग रहते हैं, मतलब जो कार्यशील जनसंख्या है भारत में वो सबसे ज़्यादा है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं युवा कितने हैं, तो यहाँ पर 25% के करीब, मतलब 0 से 14 साल तक के बच्चे जो किशोर हैं, किशोर या फिर बच्चे कह लें तो वो 25% हैं और 7% बुजुर्ग हैं, लगभग पैंसठ वर्ष से अधिक आयु वाले कितने हैं, 7% है। इसको याद रखना है क्योंकि पूछा गया है एग्जाम में कि कार्यशील जनसंख्या भारत में कुल कितनी है, तो 68%, मतलब 60 के ऊपर ही है, इतना याद रखें 68%। और अगर विश्व में देखें तो पूरे विश्व में कितनी हो जाएगी, 65% के करीब है और ये पूरे विश्व में 24% है और ये 10% है, ठीक है, इसको इतना याद रखना है। अब प्रश्न इससे कैसे बनते हैं, जैसे कि दिया गया है निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट जो है 2021 जारी किया गया था, तो किसने जारी किया था, अब आपको पता है संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने इसको जारी किया था। ऑप्शन बी यहाँ सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न दिया गया है, प्रजनन के प्रतिस्थापन स्तर तक पहुँचने के लिए जनसंख्या कुल प्रजनन दर क्या होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए, 2.1 होनी चाहिए। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए दिया गया है, जनसांख्यिकी लाभांश है। जनसांख्यिकी लाभांश कौन सा होता है, 15 से उनसठ वर्ष की कार्यशील जनसंख्या, मतलब लाभांश का तात्पर्य हो गया ऐसी जनसंख्या जो कि लाभ दे। कार्यशील जनसंख्या क्या कर, क्या करेगी, काम करेगी, कोई ना कोई व्यवसाय करेगी, ठीक है, तो उसके माध्यम से वो कहीं ना कहीं देश का विकास करेगी, समाज का विकास करेगी, तो उसको लाभांश के तौर पर देखा जाता है। तो ये पंद्रह से उनसठ वर्ष की आयु की जो कार्यशील जनसंख्या है, आपको ऑप्शन में हो सकता है वर्ष ना दिया जाए, सिर्फ कार्यशील जनसंख्या दे दे, तो वो भी आपको सही देखना है। तो दोनों तरीके से इस प्रश्न को आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न ही इस रिपोर्ट से पूछे जाएंगे। यहाँ पर हमने प्रश्न भी देख लिए, पूरा डेटा भी देख लिया। I hope सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मोर अपडेट के लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और study For civil services के पेड बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पर तीन तीन नंबर दिए गए हैं, इनमें से किसी पर भी कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और आप प्रैक्टिस क्विज जरूर लगा लीजिए। प्रैक्टिस क्विज के लिए आप study For civil services का चैनल फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप भी है, एस सी एस क्विज के नाम से है, बिल्कुल फ्री में प्रैक्टिस क्विज लगा सकते हैं और इसका अभ्यास जरूर करें। यहाँ पर करंट अफेयर के, जी के जी एस के डेली क्विज लगवाए जाते हैं, तो आप एक साथ चाहे तो दो तीन चार दिन के लगा लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए क्वेश्चंस की, ये आपको बहुत हेल्प करेगा।
आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, thank you so much.